नमस्ते आप सभी को आपका स्वागत है मेरे किचन में अगर आप सभी को मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आज हम बनाएंगे एक मैकरोनी तो चलिए रेसिपी की सुरुवात करते हैं सबसे पहले हम पैन को गर्म करेंगे उसमें बटर डालेंगे बटर को अच्छी तरह मेल्ट होने देंगे जैसा कि आप देख सकते हैं फिर हम इसमें एक स्पून लहसून डालेंगे फिर इसमें प्याज डालेंगे और लहसून और प्याज को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसको दो मिनट फ्राइ करने के बाद इसमें गाजर, कैपसिकम, टमाटर ये डाल करके अच्छे से इसको फ्राइ करेंगे इन सब्जियों को आप सिर्फ दो मिनट फ्राइ कीजिएगा इससे ज्यादा नहीं तो अब हम इसमें थोड़ा हल्दी डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, नमक डालेंगे, गोल मिर्च डालेंगे और थोड़ा सोया सॉस डाल देंगे, फिर इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन सबको सबजीों में अच्छे से मिला लेंगे और अच्छे से फ्राइ करेंगे इसको 2-3 मिनट तक आ फ्राइ कीजिएगा अब जैसा कि आप देख सकते हैं मसाला त्यार हो चुका है अब हम इसमें एक एक डालेंगे फिर हम इसको अच्छे से सारे सब्जियों में मिक्स कर लेंगे जैसा कि आप देख सकते हैं और जब यह अच्छे से मिक्स हो जाएं तो इसमें जो मैकरोनी हम बॉयल करके पहले से रखे हुए थे उसको इसमें डाल देंगे फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों में और ये देखे कितना अच्छा लग रहा है ये रेसेपी काफी एजी होती है आप जरूर ट्राइ कीजेगा और अगर आप सभी को मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजे मेरे वीडियो को लाइक कीजे शेयर कीजे थैंक यू